पहु के सो भाग का संकलप सरीका का प्या हुए छे महीने हो गए भरा पुरा परिवार था जिसमें साथ ससुर जेट जेठानी और उनके बच्चे हैं जेठानी सरकारी स्कूल में जवाब करती है लेकिन सरीका भी सुध गिरेली थी खर का काम सब मिलकर आपसी समग अंजर से न पराबरी या एशर दोस जैसा कोई भाव नहीं था जेठानी स्कूल चली जाती तो सरीका अपने सासु मां से पूछ कर कभी कभी पड़ोस के हम उमड कंचन के यहां चली जाती थी धीरे धीरे सरीका के सीधे पन का फायदा उठाते हुए कंचन ने उसके कान भरने शुरू क कर दिया एक दिन वो दोनों आगन में बैट कर बाते कर रही थी कंचन बोली सरका तुम्हें नहीं लगता तुम्हारे घर में तुम्हारी जेठानी को ज़्यादा महतु दिया जाता है उनकर सरीका सावकेत में नहीं आई और बड़े विश्वास से बोली मगर तुझे तो ऐ करी करती है घर में पैसा कमा कर देती है उसे फरक तो पर्था है कंचन ने सरका को भरा माने की कुसिस की मैं सब समझती हूं हमें ना ही समझाओ तो ही अच्छा है सरका ने बेरुखी से कहा सायक तुम बुरा मान गए पर तेरे सास हमेशा तेरी बुराई ही करती है मैं जानती सब्सक्राइब है इसमें गलत क्या है मेरी जेठानी तारिफ के काईबिल है मुझे पता है दीदी मुझे देवरानी नहीं अपनी बेटी मानती है बच्चे भी मुझे चाची नहीं दीदी ही बोलते है जब मैं कहती हूँ कि दीदी अब मैं बच्ची नहीं हूँ तो जानती हो वो क्या कहती है मुझे पता है तुम बड़ी हो गई हो पर मेरे लिए बेटी जैसी है अभी तेरी उमर ही क्या है साधी हो जाने से बचपना और अलहरपना अचानक होने से मन कभी कभी बंधन महसूस करने लगता है जिसे जीवन में बहुत तुद स्रियों का प्रबेस हो जाता है तुम आराम से रहो कोई बंधन मत समझो जो कर रहा है हो करो ना करने का मन हो तो ना करो कोई कुछ कहता है तो मुझे बुलाओ मैं समालोंगी इतने ही नहीं जब मेरी सास कभी मुझे कुछ कहती भी है तो धीदी उन्हें ही समझाती है जाने दो माँ बच्ची है धीरे धीरे सब जिम्यदारिया का बोज पढ़ेगा तो सब समझा जाएगा मगर वो जिम्यदारी का समय कब आएगा बहू वो मा बन जाएंगी हसते हुए दीदी बात खतम कर देती हैं अब मेरी सास दीदी से कहती है लगता है बहु की तुम मेरी सास है और मैं तुम तेरी बहु और दोनों खुब हसते हैं तब ससुर जी के चहरे पर जो संतोस भरी खुशी दिखती है उसका अहसास तुम कभी नहीं जाकर पाएगी और सासुमा हम दोनों को धेर दुआएं देती हैं और भगवान से प्रत्ना करती हैं कि हमारे बच्चे पर किसी की नजर न लगे जेट जी को कुछ चाहिए होता है वो मुझे ही बुलाते हैं सारी का बेटा जरा ये दे ये दे जाओ और तो और उनकी दोस्त त इतनी बड़ी बेटी मुफ्त में मिल गई हाँ यार सारी का के आने से मुझे भी ऐसा ही लगता है कि मैं दो नहीं तीन बच्चे का बाप हूँ कंचना को अपनी सारी योजनाए तरा सनाए होती नजर आने लगी तब ही सोफली अभी बनती नहीं वो इसलिए कि तुमने उसे देवरानी नहीं नोकरानी समझ रखा में तेरा पती थोड़ा ज़्यादा कमाता है इसलिए ना कभी उसे भी छोटी बहन समझ कर देख देवरानी में छोटी भाई की जगां रख कर देख सबके साथ तुझे भी अच्छा लगेगा तेरी सास नहीं है तो तू भी उसकी अगर उसका ध्यान रख फिर देख उसका अकेला पन भी धूर हो जाएगा और वो खुसी भी रहेगी बच्चों को उनके पास जाने के लिए छोड़ दे तेरे बच्चे का भाग बदल जाएगा और उसमें संसकार भी आ जाएंगे तुम क्या समझती है कि बच्चों को इनक दादा से दूर रह कर तू अच्छा कर रही है कभी नहीं दादा दादी से ज़्यादा लाट प्यार तो मा बाप भी नहीं दे पाते इस मालूम में सौभा किसाली हूँ कि अपने मा बाप की अकेले संतान हूँ तो भाई बहन का लाट प्यार नहीं जान सकती थी लेकिन दीदी के साथ मेरा बच्चपन बीता दीदी के साथ तो मैं सबके से ज़्यादा खुस रहती थी और जानती हो मेरी मा भी बहुत निश्य रहती है और अब सतुराल में जेठानी के रूप में बड़ी बहन का लाट प्यार दुलार पाकर समझ में आया की बहन ऐसी होती है जेट जी के रूप में बड़ा भाई भी मिल गया इससे बड़ा सो भाग और क्या होगा साथ ससुर में अपने मा बाप का सकल दिखता है मुझे एक खर से बिदा होकर दूसरे घर आ गई हूँ मैं बस यही फर्क लगता है मुझे कल और आज में मेरे बाप मा बाप की खुसी उन्हें अपनी बेटी की चिंता जो नहीं करनी पड़ती फिर सारिका ने कहा कि देख कंचना अच्छा सोच अच्छा कर फिर सब अच्छा ही होगा फिर से तुझे भी अपने स्वभाग पर कर्व महसूस होगा कंचना ने कसारिका से कहा तेरा बहुत बहुत धनबा तुने बड़ी ता से मेरी आखे खोल दी अब मैं किसी की बुराई नहीं करूंगी अपनी देवरानी से छोटी बहन एक दोस्त देवर को बड़ी बहन सलाट प्यार दूंगी ससुर जी को पिता की तरह समझ कर उसकी सेवा करूंगी बच्चों को उनसे दूर नहीं रखूंगी बड़ी बवु नहीं बड़ी बेटी बन कर दिखाऊंगी बहुत अच्छा यदि तुमने ऐसा कर सकती ज्यादा खुस नसीब मुझे होकर सयफली अपने घर की ओर जाने के लिए खड़ी हो गई कंचना सोफली को दरवाजे तक छोड़ने आई आजवा अपने को बहुत हलका महिशूश कर रही थी उसकी आखे सारिका के विचारों से भीगी गए अब वो मन ही मन खुद को बदलने का संकल्प कर रही थी दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और सस्क्राइब भी कीजिएगा और देखते रहे कोमन मोटीबेशनल 2.0